Hi friends, welcome back to Sakshi kitchen. आज हम आपके लिए लाए हैं उबले हुए आलूओं की दो delicious अलग अलग रेसिपी, जो कि बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा और ये बहुत ही कम मेहनत में बनने वाली रेसिपी है। तो आप भी इस तरीके से आलू की एक बार रेसिपी ज़रूर बनाइएगा। तो अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और ऐसी मेरी सिंपल एंड delicious रेसिपी पाने के लिए मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलिएगा। तो आप हमारी वीडियो में अंत तक बने रहिए, हम आपको आलू की दो अलग अलग delicious रेसिपी बनाकर दिखाएंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लिए थोड़े से उबले हुए आलू, जिनमें से हम आधे आलू को थोड़ा सा दरदरा सा ऐसे मैश कर लेंगे, मीन्स बड़े बड़े टुकड़ों में तोड़ लेंगे, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं तोड़ना है। और यहाँ पर हम एक पैन को गर्म कर लिए हैं, जिसमें हम डाले हैं हाफ टी स्पून जीरा। जीरे के अच्छे से तड़कने के बाद हम इसमें डालेंगे दरदरा कुटा हुआ लहसुन और हरा मिर्च। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून ग्रेटेड अदरक और इसे डालने के बाद अच्छे तरीके से भून लेंगे और इसे थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने देंगे। तो इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा या फिर दो तीन मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज और प्याज को भी हम थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेंगे और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर जब तक हमारे प्याज गोल्डन ब्राउन होंगे तब तक हम कुछ मसाले रख लेते हैं, जिसमें सबसे पहले हम लिए हैं वन टीस्पून धनिया पाउडर और साथ ही लिए हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून गरम मसाला और वन टीस्पून पाव भाजी मसाला। और साथ ही हम इसमें डाल रहे हैं हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा रेड मिर्च पाउडर। रेड मिर्च पाउडर की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पर हम साथ ही लिए हैं हाफ़ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जो कि हम केवल कलर के लिए डाल रहे हैं, आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं। और इन मसालों में थोड़ा सा पानी डालकर अच्छे तरीके से घोल लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर हमारे प्याज भी थोड़े से फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे अपने घोले हुए मसाले और मसालों को प्याज के साथ अच्छे तरीके से भून लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर प्याज के साथ मसाले अच्छे तरीके से भुन चुके हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून कसूरी मेथी। कसूरी मेथी मेथी को हाथों से थोड़ा सा क्रश करके डालेंगे, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और यहाँ पर हम दो मीडियम साइज़ के टमाटर को दरदरा सा ग्राइंड कर लिए हैं, बहुत बारीक नहीं किए हैं। इसे भी मसालों के साथ डाल देंगे और अच्छे तरीके से भून लेंगे।
तो ये देखिए, यहाँ पर हम टमाटर को सभी मसालों के साथ एकदम अच्छे तरीके से भून लिए हैं और यहाँ पर ऑयल एकदम मसालों से सेपरेट होने लगा है। ये देखिए इस तरीके से। तो अब हम इस स्टेज पर इसमें डालेंगे वन एंड हाफ ग्लास पानी। यहाँ पर आप पानी का मेजरमेंट कप से भी कर सकते हैं, वन एंड हाफ कप डाल सकते हैं ये। और आप पानी की क्वांटिटी ना थोड़ी सी कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, जिस हिसाब से आपको जितनी थिक या जितनी पतली ग्रेवी रखनी हो आप उस हिसाब से कर सकते हैं। और इसके बाद हमें इसे बॉईल कर लेना है थोड़ा सा। जब इसमें पहला बॉईल आने लगे तो इस स्टेज में हम डाल देंगे अपने मैश किए हुए आलू। और आलू डालने के बाद हम इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और इसे अच्छे तरीके से पका लेंगे। और हम सब्जी को एकदम लो फ्लेम पर पकाते रहेंगे। और जब तक यहाँ पर हमारी सब्जी पक रही है तो हम अपनी दूसरी रेसिपी के लिए डो लगाकर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम ले रहे हैं दो कप गेहूं का आटा। आप चाहे तो गेहूं के आटे की जगह मैदे का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हम गेहूं के आटे का यूज कर रहे हैं, इससे हमारी रेसिपी थोड़ी सी हेल्दी बनकर तैयार होगी। और साथ ही हम यहाँ पर ले रहे हैं हाफ कप सूजी। और अब हम इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। यहाँ पर हम हाफ टी स्पून नमक ले रहे हैं। और साथ ही हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून अजवाइन। अजवाइन को इस तरीके से हाथों से क्रश करके डालेंगे, इससे इसमें खुशबू बहुत अच्छी आती है। और अब हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को भी हम हाथों से क्रश करके डालेंगे। और साथ ही हम इसमें डालेंगे टू टेबल स्पून घी। घी की जगह पर आप किसी भी वेजिटेबल ऑयल का भी यूज कर सकते हैं या फिर रिफाइंड ऑयल का यूज कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पर बटर का भी यूज कर सकते हैं। और घी डालने के बाद हम सभी ड्राई इंग्रेडिएंट को घी के साथ अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और सभी ड्राई इंग्रेडिएंट को अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद हम इसका एकदम सॉफ्ट सा डो बनाकर तैयार कर लेंगे। डो को हमें एकदम सॉफ्ट रखना है, थोड़ा थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे अच्छे तरीके से गूंदते जाएंगे। इससे हमारे डो बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। तो हमें एक ही बार में बहुत ढेर सारा पानी नहीं डाल देना है, हमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है और इसका एकदम सॉफ्ट सा, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट सा डो बनाकर तैयार कर लेना है। तो ये देखिए, यहाँ पर हमने अपने डो को एकदम सॉफ्ट गूंद कर तैयार कर लिया है। तो अब ये हमारा डो एकदम अच्छे तरीके से तैयार है, बहुत ही सॉफ्ट है। तो अब हम इसे ढक कर 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रख देते हैं। तब तक हम यहाँ पर अपने सब्जी को भी चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पर हमारी सब्जी भी एकदम अच्छे तरीके से पक चुकी है और इसमें खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। तो आप भी इस तरीके से एक बार aalu ki sabji ज़रूर बनाइएगा। और यहाँ पर यह थोड़ी सी ज़्यादा पतली दिख रही है, लेकिन कोई नहीं, या ठंडी होने के बाद गाढ़ी हो जाएगी। और अगर गाढ़ी भी नहीं हुई तो कोई बात नहीं, हमें इस सब्ज़ी को थोड़ा सा पतला ही रखना है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना। तो अभी यहाँ पर हमारी सब्ज़ी भी बनकर तैयार है और हमने डो भी बनाकर तैयार कर लिया है। तो चलिए अभी हम डो के अंदर डालने वाली उसकी फिलिंग यानी स्टफिंग भी बनाकर तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर हम डो बनाकर इसलिए रखे हैं क्योंकि हम उसकी कचौरियाँ बनाने वाले हैं।
तो यहाँ पर पैन को हमने गर्म कर लिया है और इसमें हाफ़ टी स्पून सौंफ डाले हैं, हाफ़ टी स्पून साबुत धनिया डाले हैं और इसे थोड़ा सा रोस्ट कर लेना है। और इसे रोस्ट करने के बाद हम इसे एक बोल में निकाल कर थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे और इसके बाद हम इसे दरदरा कूट लेंगे और वापस हम वही सेम पैन रखेंगे गैस पर और इसमें डालेंगे ऑयल और साथ ही डाल देंगे हाफ़ टी स्पून जीरा। और अब हम इसमें डालेंगे वही अपना रोस्ट किया हुआ धनिया और सौंफ जिसे हमने थोड़ा सा दरदरा कूट लिया है, इसे भी डाल देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे दरदरे कुटे हुए लहसुन और हरी मिर्च। यहाँ पर हमने वन टीस्पून लिया है और साथ ही डालेंगे वन टीस्पून ग्रेटेड अदरक और ये सभी डालकर हम अच्छे से भूनेंगे। लगभग हमें इसे आधा या एक मिनट भून लेना है, मीन्स थोड़ा सा सॉफ्ट ही करना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। और इसके बाद हाफ़ टी स्पून रेड मिर्च पाउडर और साथ ही हम इसमें डालेंगे हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा कसूरी मेथी। यहाँ पर कसूरी मेथी हमने दोनों रेसिपी में यूज किया है और आप भी ज़रूर से ज़रूर दोनों रेसिपी में कसूरी मेथी यूज कीजिएगा। कसूरी मेथी का टेस्ट इस रेसिपी में बहुत ही ज़्यादा delicious मीन्स बहुत ही टेस्ट लगता है, तो आप भी इस कसूरी मेथी डालना ना भूलिएगा। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला और गरम मसाला डालने के बाद हमें बस उसे मिक्स करना है, बहुत भूनना नहीं है। और अब हम इसमें जो बचाकर आलू रखे थे, हमने आलू को अच्छे तरीके से मैश कर लिया है और हमें आलू को एकदम मैश कर लेना है, मीन्स उसके बड़े टुकड़े नहीं होने चाहिए। और यहाँ पर सभी आलूओं को मसालों के साथ अच्छे तरीके से भूनना है मिक्स करते हुए। इससे या इसमें से जो मॉइस्चर होगा ख़त्म हो जाएगा और हमारे मसाले का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और साथ ही हमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक भी डालना है, मीन्स नमक थोड़ा सा कम ही डालना है क्योंकि हमने डो में भी नमक डाला है और हमारी सब्ज़ी में भी नमक है, तो बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, मीन्स इसके टेस्ट के हिसाब से इतना ही डालना है, थोड़ा सा कम ही रखना है। तो ये देखिए यहाँ पर हमारे आलू भी बनकर तैयार है। तो चलिए अभी हम स्टार्ट करते हैं अपनी कचौरियाँ बनाना है। तो इसके लिए हम हमने अपने डो के छोटे-छोटे बॉल्स बनाकर तैयार कर लेना है। आप अपने पसंद के छोटे या बड़े कचौड़ी बना सकते हैं, तो आपको जितनी बड़ी कचौड़ी बनानी है आप उस हिसाब से इसके बॉल्स बनाकर तैयार कर सकते हैं। यहाँ पर हमने एक नींबू के साइज़ का बॉल्स बनाकर तैयार किया है और इसी तरीके से सभी बॉल्स को बनाकर तैयार कर लेंगे। और इसी तरीके से अब हम लेंगे एक बॉल और उसे अपने हाथों पर अच्छे तरीके से राउंड करेंगे और इसके बाद हम इसे कटोरी की तरह बना लेंगे, जैसे हम सभी चीज़ें बनाते हैं, मीन्स आलू के पराठे फिल करते हैं और भी कचौरियाँ फिल करते हैं, तो बस उसी तरीके से हमें इसमें थोड़ी-थोड़ी स्टफिंग डालनी है जो भी हम बनाकर तैयार करें। अभी यहाँ पर हमें कचौड़ी को बेलना नहीं है, बस हम ऐसे ही इसे थोड़ा सा बड़ा करेंगे अपने फिंगर्स की हेल्प से।
आप चाहे तो इसे चकले पर रख कर जैसे हम पिज्जे का बेस बनाते हैं ना, उस तरीके से भी कर सकते हैं, या फिर ऐसे टिक्की के तरीके से बना लेंगे। तो ये देखिए हमारी एक कचौरी बनकर तैयार है और इस तरीके से हम सभी कचौरी को बनाकर तैयार कर लेंगे। और साथ ही हम यहाँ पर तब तक पैन में ऑयल डाल दे रहे हैं। ऑयल गर्म होगा और हम सभी कचौरी को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर हम पाँच छः कचौरी बनाकर तैयार कर लिए हैं और यहाँ पर अब तक हमारा ऑयल भी अच्छे से गर्म हो चुका है। तो चलिए अभी हम फ्राई करना स्टार्ट करते हैं। और साथ ही हम इसमें डाल देंगे, जितनी कचौरियाँ एक बार में आएंगी उतना डाल देंगे ऑयल में और इसे अच्छे तरीके से फ्राई होने देंगे। और कचौरी को हमें थोड़ा सा मीडियम फ्लेम पर करना है, पहले हमें थोड़ा सा हाई फ्लेम रखना है फिर मीडियम कर लेना है। इससे हमारी कचौरी बहुत ही अच्छे सेक कर तैयार होंगी। तो ये देखिए यहाँ पर हमारी फुली फुली कचौड़ी अच्छे तरीके से सिक चुकी हैं, दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं। तो अब हम इन्हें पैन से बाहर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर हमने पहले बैच की कचौरी को पैन से बाहर निकाल लिया है। ये देखने में बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। और इसी तरीके से हम सेम प्रोसेस से ही और बाकी कचौरियों को भी फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर हमारी सभी कचौरियाँ फ्राई होकर रेडी हैं। क्या देखने में बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है, खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी थी ये। तो हमारी कचौरी बनकर तैयार है, सब्ज़ी भी हमारी बन चुकी है। तो चलिए अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। हमारी सब्ज़ी भी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुई है। तो यहाँ पर हम कचौरी और सब्जी को अच्छे तरीके से सर्व कर लिए हैं। साथ ही एक ग्रीन मिर्च रख दे रहे हैं जिससे देखने में थोड़ा सा ज़्यादा टेम्पटिंग लगेगा। और यहाँ पर हम अपनी कचौरी को तोड़कर दिखा देते हैं। ये देखिए यहाँ पर इसके अंदर तक एकदम अच्छे से फीलिंग आ गई है और यह बहुत ही टेस्टी बनी है। आप चाहे तो इसे सब्जी से खाइए या फिर आप इसे नॉर्मल भी खा सकते हैं। तो आपको आज की हमारी यह रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा और कौन सी रेसिपी आपको ज़्यादा अच्छी लगी यह भी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगर पसंद आया हो तो लाइक करना ना भूलिएगा और ऐसी मेरी सिंपल एंड delicious recipe पाने के लिए मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलिएगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care and thank you for watching my video.